नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपके लिए फिर से नई डिजाइन लेकर हाजिर हुआ हूँ दोस्तों। और आज मैं आपको दोस्तों कई डिजाइन दिखाऊंगा, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, पाँच नहीं, दस डिजाइन आपको मैं दिखाने वाला हूँ। कम से कम भी आप दस डिजाइन देख सकते हैं दोस्तों। इससे पहले मैंने बहुत सी डिजाइन बनाई थी, यदि वो वीडियो आपने देख ली है तो बहुत बहुत धन्यवाद। यदि नहीं देखी है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और वहाँ से आप कुछ वीडियो दोस्तों देख सकते हो। चारपाई शुरू से कैसे बनाते हैं, ताना कैसे तानते हैं, माई कैसे गूंथते हैं, ये सभी वीडियो मैंने बनाकर डाली हैं दोस्तों। कि बहुत से दोस्तों कमेंट आता है कि ताना कैसे तानते हैं या स्टार्टिंग से कैसे करते हैं, तो मैं स्टार्टिंग से किस प्रकार से बनाते हैं उसके बारे में मैंने पर्टिकुलर वीडियो बनाई है, वो आप हमारे चैनल की प्ले लिस्ट में या हमारे चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो आपको पता चल जाएगा कि चारपाई किस प्रकार से बनाई जाती है, ताना कैसे तानते हैं, माई कैसे गूंथते हैं, वो सभी चीज़ आप दोस्तों देख सकते हैं। तो चलते हैं दोस्तों, आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो शुरू करने से पहले दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कीजिए और बेल का बटन दबाइए ताकि आने वाली वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलते हैं दोस्तों, ज़्यादा समय नहीं लेकर सीधे हम स्क्रीन पे चलते हैं, आपको डिजाइन नंबर एक दिखाता हूँ मैं। ये देखिए दोस्तों, ये डिजाइन मैंने बनाई है। इसमें आपको मैं रस्सी नहीं बता पाऊंगा आज, लेकिन आइडिया मैं आपको बता देता हूँ। और इसकी पर्टिकुलर ये मैंने पूरी बड़ी डिजाइन बनाई है, सेंटर में बनाई है, और ये छोटी डिजाइन अलग बनाई यहाँ पे, और नीचे भी मैंने छोटी डिजाइन बनाई है, और इसकी और भी छोटी डिजाइन बनाई दोस्तों। पर्टिकुलर मैंने वीडियो एक बनाकर डाला है कि कितनी रस्सी आपको दबानी है, कितनी रस्सी उठानी है, वो सभी चीज़ मैंने बताया है। इसमें मैंने क्या किया, ये फूल है दोस्तों, ये मेरा ग्यारह रस्सी का फूल है। पहले मैंने क्या किया था यहाँ पे बता देता हूँ। यहाँ से मैंने एक दबाई, फिर तीन, फिर पाँच, फिर सात, फिर नौ। नौ दबाने के बाद में फिर दोस्तों यहाँ पे एक उठाई, फिर तीन उठाई, फिर पाँच उठाई, फिर सात उठाई, फिर नौ उठाई। इस प्रकार से ये फूल बनाया था। उसके बाद में इधर दोस्तों यहाँ पे एक दबाई है, फिर तीन, फिर पाँच, फिर सात। सात दबाने के बाद में फिर दोस्तों यहाँ पे चार रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई है, फिर चार दबाई है, इस प्रकार से फिर नौ रस्सी दबाई है, फिर सात, फिर पाँच, फिर तीन, फिर एक रस्सी दबाई है। ये डिजाइन इसी प्रकार से शुरू की है मैंने। और यहाँ पे देख पा रहे हैं दोस्तों, ये मेरा एक रस्सी दबाई थी, फिर दो, फिर तीन, तीन रस्सी मैंने ये दबाई है। ये तीन तीन का जोड़ा है मेरा ये ये सभी देख सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं ये दोस्तों यहाँ पे पांच रस्सियां मेरी, फिर ये चार, फिर चार चार रस्सी का आ जाएगा यहाँ से। तो इस प्रकार से ये रस्सी आपको डिजाइन बनानी है दोस्तों। आपसे ये तीन रस्सी का आना चाहिए तो तीन रस्सी भी आप ले सकते हैं। ये ये सभी डिजाइन आप इस प्रकार से ये डिजाइन अलग से बना सकते हैं आप, ये पूरी डिजाइन। आगे चलते हैं।
ये देखिए दोस्तों, इसमें मैंने तीन डिजाइन बनाई है। ये सेंटर में आपको अलग डिजाइन और यहाँ स्टार्टिंग में अलग। इसमें क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने सबसे पहले तीन भागों में बांटा चारपाई को। देखो यहाँ तक आप देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ से लेके यहाँ तक एक भाग है इस फूल का, ये दो भाग है, इससे नीचे ये तीन भाग है और ये मैंने सेंटर में फूल बनाए। तो दोस्तों आपको करना क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए चारपाई आपकी सौ रस्सी है, कल्पना कीजिए आप सौ रस्सी है, तो आपको क्या करना है, सेंटर निकालना है इसका। या मान लीजिए इधर, इधर पचास रस्सी बची है तो पचास रस्सी बाद में एक रस्सी आपको यहाँ दबा देनी है, तो आपको इधर उनचास रस्सी रह जाएंगे। तो इस प्रकार से आपको सेंटर निकालना रस्सी का, ये चारपाई का सेंटर निकाल के सेंटर में ही बना दीजिए। तो ये वही फूल है हमारा दोस्तों। ये थोड़ा बीच की ये रस्सी है, ये तेरह रस्सी है दोस्तों। ये अलग बीच में फूल बनाया है, तो ये फूल भी बना सकते हैं आप या ये फूल भी बना सकते हैं। ये सभी फूल हमारे ये बीच में मैंने अक्स बनाए हैं। इसका वीडियो भी मैंने पर्टिकुलर बनाया है दोस्तों। और इस ये स्टार का आप देख पा रहे हैं, इसके बारे में मैंने पर्टिकुलर एक पर्सनल वीडियो बनाई है, उसमें कितनी रस्सी आपको दबानी है, कितनी रस्सी उठानी है, वो सभी चीज़ मैंने बताई है। एक पीडा की मैंने बनाया था कि किस प्रकार से बनाना है, वो सभी चीज़ आप देख सकते हैं हमारे चैनल पे जाके, कि एक एक रस्सी के बारे में पता कर सकते हैं कि इस डिजाइन के लिए हमें कितनी रस्सी दबाना है, कितनी रस्सी उठाना है। आगे चलते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये अलग डिजाइन है और ये डिजाइन नहीं है दोस्तों, इसमें आप पर्टिकुलर आपको बता देता हूँ, ये मैंने दो सातिया बनाए हैं और सातिया एक इस प्रकार से बनता है, एक इससे छोटा बनता है और इसमें भी डिजाइन आप बना सकते हैं दोस्तों। इसके बारे में मैंने पर्टिकुलर एक वीडियो बनाया है सातिया कैसे बनता है, तो वो भी आप देख सकते हैं। उसके बाद में ये डेट मैंने लिखा है पच्चीस नौ दो हज़ार उन्नीस और ये नाम लिखा है। तो इस प्रकार से मैंने ये नाम की चारपाई बनाई है। इसके आगे और भी मैं आपको डिजाइन दिखाता हूँ। ये डिजाइन देख लीजिए दोस्तों, ये अलग डिजाइन है। इसमें मैंने क्या किया है कि जो फूल देख पा रहे हैं ये दोस्तों सात रस्सियों का फूल है मेरा। जो दोनों तरफ आप फूल देख पा रहे हैं ये हमारे छह फूल हैं, ये भी छह फूल हैं। ये फूल एक एक फूल है, इसमें सात रस्सी हैं। सात रस्सी किस प्रकार से हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने एक दबाया था, फिर तीन, फिर पांच, मतलब एक तीन पांच। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे तीन रस्सी दबाकर एक रस्सी उठाई सेंटर की, फिर मैंने तीन दबाया, उसके बाद में पांच दबाई, फिर तीन, फिर एक। इस प्रकार से ये सेंटर वाला मैंने रस्सी में ये फूल बनाया है। और इसी प्रकार ये थोड़ा मैंने सेंटर में इसकी डिजाइन अलग बनाई है। तो इस चारपाई को बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चारपाई का सबसे पहले तो भाग वो है दोस्तों कि आधी चारपाई ले लीजिए, उसके बाद में इसमें भी आधा कर दीजिए, मतलब टोटल तीन भागों में डिवाइड करना है। मान लीजिए आपको ये टोटल हमारी नब्बे रस्सी, सौ रस्सी मान के चलिए आप, तो सौ को आपको तीन भागों में डिवाइड कर दिए, तैतीस या निन्यानवे। हर तैतीस रस्सी बाद में मान लो या तीस रस्सी बाद में आपको एक यहाँ दबा देना या उठा देना है। फिर यहाँ पे मान लीजिए ये तीस रस्सी हो गई तो एक दबा दी तो दब गई, फिर ये तीस रस्सी बाद में एक रस्सी उठ गई तो आप उठा दीजिए, फिर तीस रस्सी बाद में एक दबा दी तो दबा दीजिए, फिर आपको तीस रस्सी ये कंप्लीट हो जाएंगे। इस तरह तरह से आप ये कंट्रोल कर सकते हैं दोस्तों। तीन भागों में डिवाइड करके ये फूल आप बनाना पड़ेगा। और ये मैंने सेंटर में बनाया है, ये सेंटर वाले चार फूल देख पा रहे हैं, ये भी आपके वो सात रस्सी का फूल है। और ये डब्बी बनाई, ये अलग प्रकार से बनाई है, इसके बारे में मैंने पर्टिकुलर अलग वीडियो बनाया है, वो भी आप देख सकते हैं। चलते हैं इससे और भी अलग डिजाइन दिखाता हूँ मैं कि किस प्रकार की और मैंने डिजाइन बनाई है, तो वो भी दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ। आज मैं आपके लिए बहुत सी डिजाइन लेकर आया हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये एक नौकड़िया की खाट है दोस्तों, और ये नौकड़िया खाट अलग डिजाइन से बनाई मैंने। देखो ये सभी अलग, इसमें चौकियां कटी हुई हैं अलग, चारों चौकी अलग आप देख पा रहे हैं, ये अलग है। तो इस प्रकार से भी आप ये बना सकते हैं। इसके बारे में मैं आपको एक बता देता हूं दोस्तों, पर्टिकुलर मैंने वीडियो बनाया है इसका, इसके पार्ट थ्री है, तीन पार्टों में ये वीडियो मिल जाएगी आपको, खटिया कैसे बनाते हैं, पार्ट वन टू थ्री, इसका भी वीडियो मैंने बनाकर डाला है। तो वहां से आपको एक एक रस्सी के बारे में पता चलेगा कि कितनी रस्सी आपको दबाना है, कितनी रस्सी उठाना है। वैसे आइडिया मैं आपको एक बार बता देता हूँ कि सबसे स्टार्टिंग में आप अठारह रस्सी डालिए, जो ये मेरी रस्सी दबी हुई है आप देख पा रही है अठारह रस्सी है, उसके बाद में ये अठारह रस्सी उठाई हुई है, तो आपको अठारह रस्सी एक तरफ डालना है, ये इस तरफ, ये आपको ध्यान रखना है बस। अगर ये दोनों तरफ लेंगे दोस्तों, इस तरफ भी इस तरफ भी, तो आपको छत्तीस रस्सी हो जाएंगी, लेकिन एक तरफ आपको अठारह रस्सी डालनी है। ये हमारी नौकड़िया की खाट है दोस्तों, जो फाड़ आप देख पा रहे हैं नौ नौ रस्सियों का है ये। तो इसमें यहाँ पे देखो मैंने क्या किया था वो आपको बता देता हूँ। यहाँ पे मैंने अठारह रस्सी दबाई, फिर मैंने बारह, फिर छह रस्सी दबाई थी। इस प्रकार से ये स्टार्टिंग की थी। यदि आपको इसको देखकर समझ में आता है तो ठीक है, नहीं तो पर्टिकुलर मैंने वीडियो बनाया है, वहां से भी आप देखकर बना सकते हैं दोस्तों। तो चलते हैं आगे और डिजाइन में आपके लिए हाजिर हुआ हूँ। देखिए दोस्तों, ये अलग डिजाइन बनाई मैंने। ये दोस्तों ये भी मेरा सात रस्सी का फूल है, और ये बीच में मैंने अक्स बनाया है, और यहाँ पे ये भी सात रस्सियों का फूल है, और ये बीच में देख पा रहे हैं ये भी मेरा सात रस्सी का फूल है। ये अलग अलग स्टार बनाए मैंने, तो अलग प्रकार से ये फूल बना सकते हैं आप। तो इस प्रकार की भी डिजाइन आप बनाएंगे। तो बहुत सी डिजाइन आप सबसे पहले मेरी एक पर्सनल राय है दोस्तों आपसे, यदि आप नए बंदे हैं कि नए चारपाई बनाना सीख रहे हैं तो कोई भी हार्ड डिजाइन मत लीजिए। हार्ड डिजाइन में क्या होता है दोस्तों, आप पजल हो जाओगे, आपको बनाने में दिक्कत आएगी, क्योंकि आप नए हैं तो आपका मूड खराब हो जाएगा, तो हो सकता है आप नहीं बना पाएंगे। तो इसलिए मेरी एक पर्सनल है कि आप सबसे आसान बनाइए।
सबसे आसान होती है तो आपकी लहर की चारपाई, जिसमें एक या दो फूल मैं आपको पर्टिकुलर बनाकर डालता हूँ कि एक सेंटर में फूल बनाता हूँ। तो इस प्रकार से फूल बनाकर डालिए आप, उसमें सीख जाएंगे। या आप कोई पीड़ा ले लीजिए, पीड़ा में आप एक फूल बनाइए बस। जैसे ये मैंने एक फूल बनाया है, इस प्रकार से एक ही फूल बना के देखिए आप पीड़ा में। तो फिर आप पीड़ा में जब बना लेंगे तो आप साइड में रख लीजिए उस, उसको, और फिर उसको आपको चारपाई में ताना तान कर आपको चारपाई में बनाना है। उसको देखकर आप सेंटर में एक फूल बनाना सीखिए सबसे पहले दोस्तों, यहाँ से बनाना सीखिए, फिर यहाँ दो तीन, मतलब आपके तीन चार फूल बन जाएंगे आपको। और इस साइडों में देख पा रही है लहर बनी है, ये लहर आपकी बन जाएंगी। तो इस प्रकार से आप फूल आसानी से बना पाएंगे। चलते हैं और आगे की डिजाइन में आपको दिखाता हूँ। देखो ये मैंने अलग डिजाइन बनाई। अगर आप इस डिजाइन को देखकर मान लीजिए आप बनाना चाहोगे तो हो सकता है आपको टाइम लगे और नहीं भी बन पाई, इसलिए इस डिजाइन यदि आप बनाना आता है तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप बना लोगे। लेकिन नए हैं तो आप सबसे पहले एक डिजाइन यही सीखिए, इस डिजाइन को देखकर आप पीड़ा में बनाइए और फिर उसको देखकर आपको आगे बनाइए और फिर ये धीरे धीरे आगे वाली डिजाइन सीखिए। इस प्रकार से डिजाइन आप सीख पाएंगे दोस्तों। <clears throat> तो चलते हैं और मैं आगे डिजाइन दिखाता हूँ किस प्रकार से और डिजाइन भी मैंने बनाई है। तो देखिए ये फूल भी मैंने नौ रस्सियों का फूल है दोस्तों मेरा। तो इस प्रकार से इस डिजाइन भी आप बना पाएंगे। तो इस प्रकार की डिजाइन आप आसान होगी। देखो ये फूल मैंने बनाए हैं, ये आसान डिजाइन होगी। <clears throat> इस प्रकार से फूल आप बना सकते हैं दोस्तों। चलते हैं और आगे। देखिए दोस्तों ये और भी आसान है। इसका सेंटर का फूल आप हटा दीजिए एक बार, और सेंटर का फूल हटा देंगे तो ये डबियां बचेंगी। तो ये डबिया में सिर्फ तीन उठाई है, तीन दबाई है, तीन उठाई, तीन दबाई, सिर्फ किनारे किनारे में कहीं एक एक उठाई, फिर दो उठाई, फिर तीन उठाई, इस प्रकार से ली गई है ये। देखो यहाँ पे एक फिर तीन उठाई, फिर ये एक उठाकर तीन दबाई, फिर एक उठाई, फिर यहाँ दो उठाई थी, फिर तीन दबाई, दो उठाई, फिर यहाँ तीन उठाई, फिर तीन दबाई, तीन उठाई। फिर चार नंबर रस्सी जो डालोगे दोस्तों उसमें आपको चेंज करना पड़ेगा। हर चौथी नंबर रस्सी में आपको चेंज करना होगा। तीन रस्सी सेम डालेंगे। जो भी ये दबी हुई देखो रेड कलर में ये अंदर दबी हुई रस्सी है, ये सेम है। चार नंबर रस्सी में आपको चेंज करना होगा। तो चलते हैं और आगे मैं डिजाइन दिखाता हूँ आपको। देखिए दोस्तों ये सबसे एक आसान है ये चारपाई, क्योंकि इसमें सबसे बीच में ही एक फूल बनाया गया सेंटर में, ये फूल सेंटर बनाया, बाकी ये लहर बनाई गई है। तो इस प्रकार से लहर की चारपाई बनाना सीखिए। ये धीरे धीरे भी आप चाहेंगे तो जैसे ये मैंने फूल बनाया दोस्तों, ऐसा ये भी ना बनाकर आप ये सेंटर में अपने आप फूल बन जाएगा। सिर्फ इस प्रकार की डिजाइन आप बनाएंगे तो, तो इस प्रकार से भी डिजाइन बना सकते हैं दोस्तों।
और इससे आगे देखिए, ये मैंने फिर से एक साथिया बनाए हैं दो, और साथिया बनाकर फिर ये नीचे अक्स बनाया है और यहाँ ये फूल बनाए हैं। तो इस प्रकार से भी ये फूल आप बना सकते हैं। उसके बाद में ये देखो एक छोटी चारपाई मैंने बनाई थी, ये बहुत ही रिक्वेस्ट की थी बंदे ने, तो उसके बाद मैंने बनाई थी। ये पर्सनल के लिए बनाई थी, ये घर के लिए अपनी गाड़ी में रखने के लिए, उसका शौकीन आदमी था ये, इसलिए उसने गाड़ी में रखने के लिए ये चारपाई बनाई है। चलते हैं और आगे देखो ये डिजाइन देख लीजिए, ये भी डिजाइन बहुत ही आसान है। ये भी सात रस्सियों का फूल आप ये देख पा रहे हैं, ये बीच वाला येलो रस्सी वाला फूल ये सात रस्सी का, और ये आप ग्रीन वाली रस्सी देख पाए, ये टोटल हमारी तेरह रस्सी है। तो इस प्रकार से अलग अलग डिजाइन के फूल बनेंगे और आप ये आसान भी रहेगा, आपको ज्यादा दिक्कत भी नहीं आएगी। सिर्फ आपको ध्यान रखना है कि बीच में ये फूल बना लीजिए, बाकी ये लहर बना लीजिए, ताकि आप आसानी से बना सकें। चलते हैं और आगे आपको डिजाइन दिखाता हूँ मैं। ये डिजाइन आपको थोड़ा रंगीन नहीं, ज़्यादा दिख नहीं पाएगी, क्योंकि यहाँ मैंने साथ साथ रस्सी का ही फूल बनाया है लास्ट में, और बीच में ये अलग डिजाइन के फूल बना दिया है, तो इसलिए ये डिजाइन आपको ज़्यादा नहीं स्पष्ट दिख पाएगी। और आगे मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए दोस्तों, ये एक सबसे आसान खाट है और ये हर घर में आपको गांव में मिल जाएगी खाट। सबसे पहले यही हम लोग चारपाई बनाना सीखते हैं दोस्तों, तो इसलिए इस प्रकार से आप सिंपल चारपाई बनाना सीखिए। इसमें कोई डिजाइन नहीं बनाई मैंने और सिर्फ ये सिंपल बनाई है। और इसके बारे में दोस्तों मैंने पर्टिकुलर एक वीडियो बनाया है, और इससे अलग अलग डिजाइन की बहुत होती हैं, और डिजाइन की भी मैंने चारपाई बना के दिखाई, नौकड़िया की, छकड़िया की डिजाइन की भी। तो उसमें भी आप चारपाई में दोस्तों फूल बना सकते हैं। अब वो आपके ऊपर है कि किस प्रकार से फूल बनाना आता है या नहीं आता है, आप बना पाते हैं नहीं बना पाते हैं, वो सब दोस्तों आपके ऊपर है। लेकिन मैंने पर्टिकुलर आप नौकड़िया की, छकड़िया की और चौकड़िया की चारपाई मैंने बनाई है और उसमें फूल डिजाइन्स डालकर मैंने दिखाया है, तो आप हमारे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। और इसमें भी दोस्तों मैं आपको आइडिया एक बार बता देता हूँ मोटा मोटी कि ये सिर्फ वही है नौकड़िया की खाट है, इसमें अठारह रस्सी डाली थी पहले इधर और इधर भी अठारह, मतलब टोटल छत्तीस रस्सी हो जाएंगी। और फिर ये अठारह दबाई, फिर मैंने अठारह उठाई थी, ये ये नौ दबा के अठारह उठाई थी, फिर ये अठारह यहाँ पे दबा दी, नौ उठा के ये नौ दबाकर, इस प्रकार से उसके बाद में यहाँ डिजाइन शुरू हो गई। यहाँ छह रस्सी उठाएंगे, फिर बारह, फिर अठारह रस्सी उठाएंगे, फिर छह रस्सी दबाएंगे, बारह रस्सी दबाएंगे और अठारह रस्सी दबा देंगे। तो इस प्रकार से सीक्वेंस आपका ये चलता रहेगा और आप ये डिजाइन बना पाएंगे। तो आशा करता हूँ कि दोस्तों ये मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। यदि वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। तो आज की वीडियो में इतना ही, फिर मैं आपके लिए नई वीडियो लेकर हाजिर हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।